हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर आपका अपने यूट्यूब चैनल एस Cricket में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम कवर करने वाले हैं South Africa T twenty league का मैच नंबर 26 जो कि खेले जाएगा Pretoria Capital versus MI Cape Town के बीच में। और ये जो मैच है वो खेले जाने वाला है सेंचुरियन के ऐतिहासिक ग्राउंड पे। तो अगर हम बात करें प्रिटोरियस कैपिटल की तो ये अपना लास्ट मैच जो है वो हार के आ रही है, और MI Cape Town की बात करें तो ये अपना मैच जो है जीत के आ रही है। और इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं सेंचुरियन का वो हर एक पहलू जो जो आपको जीएल जितवाने के लिए बहुत नितांत आवश्यक है, जैसे कि वहाँ का पैटर्न कि किस टाइप का विकेट है वो, किस तरीके किसको बल्लेबाजी को मदद मिलती है, गेंदबाजी को मदद मिलती है, अगर बल्लेबाजी को मिलती है तो क्या पैटर्न रहता है वहाँ पे, कितने रन बनते हैं, गेंदबाजी में किन को विकेट मिलता है, फास्टर को मिलता है, स्पिनर को मिलता है, अगर स्पिनर को मिलता है तो किस टाइप के स्पिनर को मिलता है, लेफ्ट आर्मर को मिलता है कि राइट आर्मर को मिलता है, पेसर को किस टाइप की मदद मिलने वाली है, राइट आर्मर पेसर को मदद मिलता है या लेफ्ट आर्मर पेसर को मदद मदद मिलता है। साथ ही हम जो है प्लेयर्स के, दोनों टीम के प्लेयर्स के रिसेंट फॉर्म के बारे में डिस्कस करेंगे, हेड टू हेड मैचेस के बारे में डिस्कस करेंगे, वेन्यू पे उनका क्या रिकॉर्ड है उनके बारे में डिस्कस करेंगे, और जो है ओवरऑल टी ट्वेंटी कैरियर में कैसा रिकॉर्ड है 2023 में, इसके बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद हम हम मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या एनालिसिस पार्ट होने वाला है, किस तरीके से आप अपनी टीम को फॉर्म करेंगे, ठीक है, किस तरीके आप सिलेक्शन परसेंटेज का भी यूज़ करेंगे अपनी टीम को बनाते टाइम, ठीक है, किस तरीके से आपका प्लेयर सिलेक्शन का फॉर्मेशन होना चाहिए, कि कहाँ से चार प्लेयर लेने हैं, कहाँ से तीन प्लेयर लेने हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब करिएगा, और टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन नहीं किया है तो जाइए उसको ज्वाइन करिए। उसको ज्वाइन करने का तीन ईजी स्टेप है, ठीक है। पहला स्टेप है, यहाँ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे जो है मोर का ऑप्शन होगा, आप उसको जो है क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है एक आपको लिंक दिखेगा, लिंक पे क्लिक करेंगे तो ज्वाइन का बटन आ जाएगा, आप उसको सिंपली जाके ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको मैं फाइनल टीम जीएल की प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। और साथ ही ये वीडियो, ये जो ये जो पीडीएफ है, ये भी मैच के स्टार्ट होने के दो घंटे पहले प्रोवाइड करूँगा, ताकि आप जब भी अपनी टीम बनाएं आपको डेटा की कोई कमी ना हो, ठीक है। ये मेरा मोटिव है, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि इस वीडियो में भी हर रोज़ की तरह गिव अवे है, हज़ार रुपये का गिव अवे है पेटीएम, ठीक है। First prize, second sorry first question और सेकंड क्वेश्चन, इन दो चीज़ों का आंसर देना है आपको। पहला क्वेश्चन है कि मैन ऑफ द मैच किसको मिलने वाला है, सेकेंड क्वेश्चन है आपका कि स्ट्राइक रेट किसका बेटर होने वाला है, और फॉर्मेट, इसी फॉर्मेट में मुझे आंसर चाहिए, ठीक है, जो फॉर्मेट आपको दिख रहा है hashtag S cricket answer one और आंसर टू करके। टर्म्स एंड कंडीशन बस इतनी सी है कि ये चैनल सब्सक्राइब होना चाहिए, टेलीग्राम को मेरे आपको ज्वाइन करना है, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है और एक लाइक का बटन देना है। तो अगर ये आपको इतनी चीज़ करते हैं, ठीक है, हज़ार रुपये का गिव अवे एक क्वेश्चन सही बताने से आपको मिल सकता है। तो फटाफट कमेंट बॉक्स में आप जो है अभी के अभी एक लाइक करिए धड़ाधड़, ठीक है, फटाफट एक लाइक करिए, ठोकिए अभी लाइक, ठीक है, और कमेंट बॉक्स में बताइए कि कौन जो है मैन ऑफ द मैच होने वाला है, किसका स्ट्राइक रेट जो है सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है। तो आइए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, और इस वीडियो में समझते हैं कि सेंचुरियन के ग्राउंड के बारे में कि किस टाइप का वो ग्राउंड है और किसको ज़्यादा मदद मिलती है, बैट्समैन को मिलती है, फास्टर को मिलती है, ठीक है। ये जो ग्राउंड है मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ कि फेवरेबल है बैट्समैन के लिए, ठीक है, और यहाँ पे फास्टर को मदद मिलती है अगर आप बात करेंगे स्पिनर के लिए, स्पिनर की। तो यहाँ पे जो वेदर होने वाला है वो 27 डिग्री है और कल के कल के मैच में कोई चांस नहीं है बारिश होने का, इतना समझ लीजिए, यानी पूरा का पूरा 20 ओवर का मैच आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब जब इतना हमें समझ में आ गया है तो अब देख लेते हैं कि कितना अभी तक यहाँ पे मैचेस हुए हैं और फर्स्ट इनिंग का स्कोर क्या है, फर्स्ट इनिंग करने वाली खेलने वाली टीम वो जीत पाती भी है कि नहीं पाती, ये सारी चीज़ें हम ये अब देख लेते हैं। इक्यावन मैचेस हुआ है, इक्कीस बार जो है फर्स्ट बैटिंग करती हुई टीम जीती है, उनतीस बार जो है सेकेंड बैटिंग करती हुई टीम जीती है। यानी आप समझ सकते हैं कि ये जो ग्राउंड है वो बैटिंग के लिए बहुत प्रेफरेबल ग्राउंड है, क्योंकि अगर उनतीस बार कोई टीम जो है जीत जाती है, यानी उस वो ग्राउंड जो होगा वो बैट्समैनों के लिए सूट करता होगा, तभी जो है वो वहाँ पे जो है चेजिंग पॉसिबल है, ठीक है। अगर फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर की बात किया जाए तो 159 है यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, हाईएस्ट जो है 254, 254 है दोस्तों, और लोवेस्ट जो है सेवेंटी नाइन रन है, ठीक है। अगर स्कोरिंग पैटर्न की आप बात किया करें तो इक्यावन मैच में से डेढ़ सौ मैच जो है उनचास, एक सौ पचास से नीचे है, ठीक है, और डेढ़ सौ से लेके एक सौ उनसठ तक केवल छः बार बना हुआ है। उसके बाद 170 से लेके एक सौ नवासी तक जो है ग्यारह बार है, 189 तक क्या है 11 टाइम्स है, और 190 से ऊपर जो है 10 बार रन बना हुआ है। तो आप क्लियरली देख सकते हैं या तो यहाँ पे बहुत लो स्कोरिंग मैच होता है या तो बहुत हाई स्कोरिंग इनकाउंटर होता है। इस इस डेटा से ये चीज़ समझने को मिल गई कि, कि क्योंकि इक्यावन मैच हुआ है जिसमें से 24 मैचेस यानी लगभग 50 परसेंट मैच है जिसमें डेढ़ सौ रन नहीं बना है, ठीक है। और अगर हाई स्कोरिंग मैचेस की बात किया जाए तो इक्यावन मैच में ये भी लगभग जो है आपका मान के चलते हैं कि 42 या 43 परसेंट मैच है जिसमें 170 से ऊपर रन बना हुआ है, यानी हाई स्कोरिंग इनकाउंटर्स हुए हैं, ठीक है। तो आप ये समझ के चलते हैं कि जो है या तो बहुत ज़्यादा रन बनेगा या तो बहुत कम रन बनेगा, दो ही चीज़ होने वाली है, ठीक है।
ठीक है, समझ में आया। अब हम ये देख लेते हैं कि यहाँ पे एक्चुअली रन कितने बनते हैं और किनको किनको विकेट मिलता है, ताकि जब भी आप टीम बनाएं आपको हेल्प हो, ठीक है, टीम बनाने में। तो इसके लिए मैंने चार सैंपल साइज मैचेस के लिए हैं। फर्स्ट सैंपल साइज में कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि किसको कौन सी टीम से मैच है, बस हमको ये देखना है कि कितना विकेट गिरता है और कितना मैच बना हुआ है, है ना। तो फर्स्ट अगर बात करें यहाँ पे तो 125 रन 10 विकेट के नुकसान पे, ठीक है, 122 रन 9 विकेट के नुकसान पे। आप इजीली देख सकते हैं कि 125 रन बना हुआ है, ठीक है, और टीम ऑल आउट हो गई है यहाँ पे। उसको भी जो है यहाँ पे रिसेंट मैच में 122 रन 20 ओवर के नुकसान, 20 ओवर में ही बना पाई टीम, यानी उसमें भी तीन रन से हार गई है, है ना। इसमें जो है टोटल अगर विकेट की बात करें तो 19 विकेट गिरा हुआ है, जिसमें से फास्टरों ने 11 विकेट लिया है, ठीक है, और स्पिनरों ने कितना विकेट लिया है, पाँच विकेट मात्र लिया हुआ है। 19 विकेट में 11 विकेट फास्टर और पाँच विकेट स्पिनर, ये समझने की आपकी बात है, ठीक है। सेकेंड सैंपल साइज में 204 रन बना, यानी एक हाई स्कोरिंग इनकाउंटर हो। देखिए ये लो स्कोरिंग हुआ, ये हाई स्कोरिंग हुआ, ठीक है, यानी आपको स्ट्रेटेजी अब समझ में आ रही होगी, ठीक। अब देखिए यहाँ पे 204 रन बना 9 विकेट के नुकसान पे, विकेट गिरा है, है ना, ये समझने की चीज़ है, विकेट गिर रहा है, हाई हाई स्कोरिंग रन बनना है फिर भी विकेट गिर रहा है, ठीक है। अब देखिए उसको एक सौ सत्तासी रन ही बना पाई चेजिंग टीम, चेज नहीं कर पाई सात विकेट के नुकसान पे, ठीक है। यहाँ टोटल कितने विकेट गिरे, सोलह विकेट गिरे, ठीक है। अब इन सोलह विकेट में से आठ और पाँच तेरह विकेट किसको मिला, पेसर को मिला है, ठीक है, पेसर को, और जो है आपका तीन विकेट जो है स्पिनर को मिला हुआ है। ये चीज़ समझने की ज़रूरत है आपको, ठीक है। यानी इस वाले दोनों मैच की बात की जाए तो आठ विकेट अभी तक स्पिनर को मिल चुका है, है ना। अब हम बात करते हैं थर्ड सैंपल साइज की। इसमें भी देखिए हाई स्कोरिंग इनकाउंटर है, 210 रन केवल तीन विकेट गिरा, ठीक है, जो कि नॉर्मली ऐसा होता है कि हाई स्कोरिंग इनकाउंटर है तो विकेट थोड़े कम गिरते हैं, ठीक है। दूसरी टीम 200 रन बनाई सात विकेट के नुकसान पे, ऑलमोस्ट चेस ही हो गया था बट हो नहीं पाया। इसमें 10 विकेट गिरा है ना टोटल, जिसमें से आठ विकेट क्या है पेसर ने लिया है और तीन विकेट दो विकेट क्या है स्पिनर ने लिया हुआ। फोर्थ के अगर हम बात करें तो 213 रन पाँच विकेट के नुकसान पे, ठीक है, उसको भी टीम जो है चेस ऑलमोस्ट चेस ही करने वाली थी, चेस नहीं कर पाई, 119 रन बनाई छः विकेट के नुकसान पे, ठीक है। ओवरऑल अगर बात करें कितने विकेट गिरे तो 11 विकेट गिरे हैं। 11 विकेट में से जो है आठ विकेट आपके पेसर ने लिया है और दो विकेट आपके स्पिनर ने लिया है। यानी यहाँ पे जो है पेसर का बोलबाला है, है ना। अब बोल बाबा बाला किस इनिंग में है ये भी देख लेते हैं बाइफर्केशन करके कि फर्स्ट इनिंग में जो है उन्नीस विकेट लिया हुआ है, ठीक है, पेसर ने, और सेकेंड इनिंग में 21 विकेट है, टोटल 40 विकेट है इन चार मैचेस में, ठीक है। स्पिनर की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में चार विकेट है, सेकेंड इनिंग में आठ विकेट है, और यहाँ पे जो है आपको बारह विकेट देखने को मिलेंगे ओवरऑल। यानी आपको अगर स्पिनर लेना है तो जो सेकेंड इनिंग में टीम बैटिंग बॉलिंग कर रही होगी आप उसी के स्पिनर को अपनी टीम में रखेंगे, अदरवाइज स्पिनर लेने का कोई सेंस नहीं बनता है कल के मैच में।
ठीक है, इतना समझ लीजिएगा। अब हम बात करते हैं कि किस बॉलर को वहाँ पे किस टाइप के बॉलर को विकेट मिलता है, ठीक है। तो ये है डेटा 51 मैचेस का। लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर को वहाँ पे फर्स्ट इनिंग में केवल 10 विकेट मिला हुआ है, सेकेंड इनिंग में 16 विकेट मिला हुआ है। लेफ्ट आर्म स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में 9 विकेट और सेकेंड इनिंग में 6 विकेट मिला हुआ है, है ना। राइट आर्म फास्ट बॉलर की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में पैंसठ विकेट और सेकेंड इनिंग में आपका इकतालीस विकेट मिला हुआ है। और राइट आर्म स्पिनर की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में छः विकेट और सेकेंड इनिंग में केवल ग्यारह विकेट मिला हुआ है। यानी स्पिनर को रखने का कोई सेंस ही नहीं बनता है। अगर आप जो है वहाँ पे सेंचुरियन के ग्राउंड पे अगर कल के लिए जीएल जीतना चाहते हैं तो एक से ज़्यादा स्पिनर आपको रखने की ज़रूरत नहीं है अपने इलेवन में, ठीक है। इतना समझ जाइएगा, अगर समझ लिए होंगे तब तो ठीक है, कुछ रैंक आ जाएगी, नहीं समझे होंगे तो वो भी पैसा चला जाएगा, ठीक है। अगर नहीं सुने हैं जो अभी तक छोड़ के चले गए हैं ना, उनका तो पैसा जाएगा ही जाएगा, इतना बता दे रहा हूँ। अब इन दोनों टीम के हेड टू हेड कॉन्टेस्ट की बात किया जाए तो दो मैच अभी तक खेले गए हैं, इसमें दोनों के दोनों एमआई जीती हुई है, है ना। अब आपको क्या करना है, प्लेइंग इलेवन आ गई प्रिटोरियस कैपिटल की, ठीक है। ये होने वाली है प्लेइंग इलेवन। पहले प्लेइंग इलेवन मैं आपको बता देता हूँ, एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन है, फिक्स प्लेइंग प्लेइंग इलेवन नहीं है। फिक्स प्लेइंग इलेवन के अकॉर्डिंग मैं टीम बनाऊंगा और टेलीग्राम चैनल पे आपको दूंगा। तो अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो जाइए अभी फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। वहाँ पे मिलेगी आपको फाइनल टीम, जिस टीम के साथ मैं खेलता हूँ, ठीक है। अब फिलिप सॉल्ट की बात करें, ओपनर आते हैं, विल जैक ओपनिंग करने आते हैं, दोनों एक साथ। और फिलिप सॉल्ट अभी तक नहीं चले हैं, ठीक है, गड्ढे इंसान है ना। कायल आते हैं, रेली रूसो, भाई क्या हरवाया कल के मैच में ये बंदा, सत्ताईस अट्ठाईस गेंद खेला, चार पाँच रन बनाया, है ना। इस टाइप का ये बंदा है, बढ़िया प्लेयर है, बट पता नहीं कल क्या हो गया। कॉलिन की बात करें तो ये नंबर पाँच पे आते हैं, इंग्रम की बात करें तो ये नंबर छः पे, ठीक है। नंबर सात पे आएंगे सुनेरम, नंबर आठ पे आएंगे पार्नल कैप्टन, ठीक है। नंबर नौ पे बोश, नंबर दस पे आदिल और नंबर ग्यारह पे जो है आपका डेरल, ठीक है। तो ये होने वाली है प्लेइंग इलेवन जो है प्रिटोरियस कैपिटल की। आपको क्या करना है, सिलेक्शन परसेंटेज के अकॉर्डिंग इन प्लेयर्स को रख लेना है, इतना मैं बता दे रहा हूँ। सिलेक्शन परसेंटेज के अकॉर्डिंग कैसे रखेंगे अब वो भी मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पूरे यूट्यूब में कोई बताएगा नहीं, ठीक है, केवल और केवल इसी चैनल पे मिलेगा। तो इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो भाई, बहुत घाटे में हो। सेवेंटी परसेंट से ऊपर जिनका भी सिलेक्शन परसेंटेज है उनको रखना है आपको फर्स्ट कैटेगरी में, ठीक है। सेवेंटी परसेंट से नीचे और थर्टी परसेंट से ऊपर जिनका सिलेक्शन परसेंटेज है उनको रखना है आपको सेकेंड कैटेगरी में, और थर्टी परसेंट से नीचे जो है जिनका सिलेक्शन परसेंटेज है उनको रखना है आपको थर्ड कैटेगरी में। ये थर्ड कैटेगरी हो गई, ये सेकेंड कैटेगरी हो गई और ये फर्स्ट कैटेगरी हो गई। अब हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे आपको आपके पास 22 प्लेयर हैं, ठीक है। अब वो 22 प्लेयर को आपको क्या करना है, इनमें फिट कर देना है, यानी one two three four five six ऐसा करके ये लिस्ट इसमें भी आएगी, ये लिस्ट इस वाले बॉक्स में भी आएगी और इस वाले बॉक्स में भी आएगी। यानी आपके पास जितने भी 22 प्लेयर हैं उनको आपने क्या किया, तीन पार्ट में based on a selection percentage categorize कर लिया है। अब उसमें से आपको चुनना है, ठीक है। कैसे चुनेंगे, उसके लिए आपको क्या चाहिए, उनका डेटा चाहिए, उन प्लेयर्स का डेटा चाहिए जो कि ये भाई प्रोवाइड करेगा इसी वीडियो में, है ना। बट सबसे बड़ी चीज़ मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, सुन लीजिए, कान खोल के सुन लीजिए कि यहाँ से पहले वाले से आपको लेना है चार लोग, ठीक है, दूसरे वाले से भी लेना है आपको तीन लोग, ठीक है, और चौथे वाले से लेना है भाई आपको जो है चार लोग, ठीक। अब यहाँ से अगर आप तीन लोग ले रहे हैं तो यहाँ से आपको चार लोग कर लेना है, यानी चार जो है यहाँ पे होने चाहिए प्लेयर्स इस कैटेगरी से। ये आपको यूट्यूब में कोई बताएगा नहीं, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ आपको बता रहा हूँ। और ये मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि हर एक मैच में जो है आपको ये ट्रिक काम करेगी, लेकिन 80 परसेंट से 90 परसेंट टाइम ये मेरे साथ काम की है, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और ये बंद ये वही बता पाएगा जो जीएल की टीम से बहुत ज़्यादा एनालिसिस करके खेला हुआ है, ठीक है, हर एक चीज़ हर एक पहलू को अच्छे से उधेड़ा हुआ है, है ना। तो आपको एक चीज़ अब पता चल गई कि चार प्लेयर यहाँ से लेने हैं, चार प्लेयर यहाँ से, तीन प्लेयर यहाँ से, ठीक है। तो किस प्लेयर को लेना है उसके लिए स्टैट्स देखना होगा, तो स्टैट्स देख लेते हैं, है ना, ताकि आपके पास कोई भी आ, मतलब ऐसा रीज़न ना हो कि हम हार गए, ठीक है। अब हम देख लेते हैं, पहले तो स्टार्टिंग ओवर में बॉलिंग पार्नेल आते हैं, लास्ट के पिछले वाले ओवर पिछले वाले मैच में छठवां ओवर करने आए थे, डैरेल बॉश, ये तीनों मिलके जो है आपके स्टार्टिंग ओवर फेंक देते हैं, और जो है यही तीनों मिलके आपके लास्ट के डेथ ओवर भी फेंक देते हैं, है ना। तो ये रही लास्ट के लास्ट के स्टार्टिंग ओवर और डेथ ओवर की बॉलिंग। फिलिप सॉल्ट बहुत दिन से भाई फ्लॉप चल रहा है, ठीक है। कल के मैच में जीरो, बीस, दस, बारह, तेईस, जीरो, ठीक है। Will Jack बीस, एक विकेट के एक विकेट लिया भाई ने। यहाँ पे तो विकेट नहीं लेगा, इतना कंफर्म है, Will Jack को विकेट नहीं मिलने वाला है, ठीक है, <clears throat> इतना कंफर्म है, है ना। फिलिप सॉल्ट की बात किया जाए तो वेन्यू पे इक्कीस का एवरेज है, तो आप इनको कल के मैच के लिए कंसीडर नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, उसका रीज़न है कि ये बिल्कुल फॉर्म में नहीं है, ठीक है, बिल्कुल फॉर्म में नहीं है। तो अगर आपको रिस्क लेना है तो आप कर सकते हैं, मैं अपनी जीएल की टीम में इनको ट्राई नहीं करने वाला हूँ। Will Jack की अगर बात करें तो 57 का एवरेज है, देखिए 57 का एवरेज है इस ग्राउंड पे, तो ये एज अ बैट्समैन तो अच्छा खेलेंगे, ठीक है, एज अ बैट्समैन भी अच्छा खेलेंगे और हेड टू हेड में इनका बासठ का एवरेज है, तो कल के मैच के लिए मैं जीएल में इनको ट्राई करूँगा, ठीक है। और अगर एसएल के लिए भी टीम बना रहे हैं तो भी इनको ट्राई करना है, ठीक है, ये भी मैं बता दे रहा हूँ, है ना। और कैल की बात करें तो भाई एक मैच में बहत्तर रन की पारी खेली, उसके बाद तीन तीन मैच ऐसे ही चला गया है, तीन मैच ऐसे ही चला गया है। वेन्यू पे केवल छः का एवरेज है, हेड टू हेड में खेला नहीं है, ओवरऑल टी ट्वेंटी में बाईस का एवरेज है, तो शायद मैं इनके साथ ना जाऊँ ना जाऊँ। रैलू रूसो की परफॉर्मेंस को देखने के बाद कल के, ठीक है, कल के परफॉर्मेंस के देखने के बाद मैं भाई को जीएल की टीम में रखूँगा। क्यों? क्योंकि एक बहुत बड़ा प्लेयर है और इतना एसेट के साथ मतलब यार दो दो चार एक पाँच मैच हो गया नहीं चला हुआ है, ठीक है, तो कल तो जीएल में चलेगा, ठीक। आप ये आपका ये ट्रंप प्लेयर भी बन सकता है कल के मैच के लिए, इतना याद रखिए, लिख लीजिए अभी, नोट डाउन कर लीजिए अपने कॉपी और पेन पे, है ना। कॉलिन की बात किया जाए तो सात पैंतीस जीरो उनतीस, यहाँ कुछ है नहीं, ठीक है, चौदह का एवरेज है। तो अगर आपको जीएल में बहुत ज़्यादा रिस्क लेना है, यानी आप नाइन्टी के ऊपर वाला रिस्की प्लेयर, रिस्की टीम बना रहे हैं तो ही इनको लीजिएगा, नहीं तो इनको ड्रॉप कर सकते हैं, मैं इनको ड्रॉप करूँगा। कॉलिन इंग्रम के साथ कल के मैच में मैं जाऊँगा, जीएल की टीम है, टीम में कॉलिन इंग्रम के साथ जाऊँगा। क्यों? क्योंकि इनका वेन्यू पे देखिए रिकॉर्ड, ठीक है, तेईस का एवरेज है, इसलिए मैं जाना चाहता हूँ, है ना। यहाँ पे देखिए ये आया है नया लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर, ठीक है। लास्ट के मैच में मैंने बोला था कि ये स्पिनर अच्छा है, ठीक है, बट मैं आपको बता दे रहा हूँ कि यहाँ पे स्पिनरों का कोई काम नहीं है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स का कोई काम ही नहीं है, इसलिए इनको लेने की कोई ज़रूरत है नहीं। देन पा, पार्नेल को आप ले सकते हैं, ठीक है। पार्नेल स्टार्टिंग के ओवर में बॉलिंग करते हैं, लास्ट के ओवर में बॉलिंग करते हैं, इसलिए पार्नेल के साथ आप जाएंगे, ठीक है। वेन्यू पे इनका अभी आठ में इनिंग में आठ ही वो है विकेट है, तो आप देख लीजिए इनके साथ जाना है कि नहीं जाना है, ठीक है। मैं तो इनको अपनी टीम में लूँगा कल के मैच के लिए। इथन की बात किया जाए तो ये भी मेरे टीम में कल के मैच के लिए नहीं होंगे, ठीक है। क्यों क्यों नहीं होंगे? वेन्यू पे भी देखिए क्या रिकॉर्ड है, हेड टू हेड में भी देखिए क्या रिकॉर्ड है, ठीक है। तो कोई मतलब नहीं है लेने का। रिसेंट फॉर्म जीरो दो एक जीरो जीरो जीरो, ठीक है, तो लगातार ये जीरो दे देते हैं, अंडे देते हैं, ठीक है, इसलिए भाई यहाँ भी जीरो है तो अगला भी जीरो आ सकता है, इसलिए भाई को मैं ड्रॉप करके चलूँगा। राइट आर्म फास्ट बॉलर, इस खिलाड़ी को आप ले सकते हैं, राइट आर्म फास्ट बॉलर है, फास्टरों को मदद है यहाँ पे। वेन्यू पे भले तीन विकेट है, बट ऐसे ही तो प्लेयर आपको ट्रम्प मैच, ट्रम्प प्लेयर बन जाते हैं, ठीक है। ट्रम्प प्लेयर ऐसे ही लेना होता है कि आपको फेवरेबल कंडीशन देख के कि उस कंडीशन पे राइट आर्म फास्ट बॉलर चल रहा है, ठीक है, इसलिए इन ऐसे प्लेयर को ले सकते हैं जिन जो जो है अभी आपका ज़्यादा फॉर्म में ना भी हो तो भी चलेगा, है ना। तो इस टाइप के प्लेयर को आप ले सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं MI Cape Town के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की। तो डूसन आते हैं और जो है रिकल्टन आते हैं, ये बहुत तगड़े फॉर्म में है दोनों।
Liam Livingstone, Sam Curran, Kieron Pollard, इन तीनों का कुछ फिक्स नहीं है, कोई कभी भी आ जाता है ऊपर नीचे। सैम करन भी ऊपर आ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। डेविल ब्रेविस, ठीक है, इन चारों में से कुछ फिक्स नहीं है भाई, ये कोई भी ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ प्रेडिक्ट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि किन प्लेयर्स को अपनी टीम में रखना है एज अ बैट्समैन, ठीक है, क्योंकि चारों के चारों ऐसे हैं कि चल जाएंगे तो आपको जीएल एक तरफा, ठीक है, बट चारों के चारों ऐसे हैं कि चल ही नहीं रहे हैं सही से, है ना। जॉर्ज लिंडे आते हैं, थॉमस आते हैं और जो है तुसारा आते हैं, कंगिसो रबाडा हैं, ठीक है। तो कंगिसो रबाडा कल के लिए आपके फिक्स प्लेयर होने वाले हैं और मेरी टीम में तो भाई ये कैप्टन भी होगा, ठीक है, इतना मैं बता दे रहा हूँ आपको, है ना। स्टार्टिंग ओवर में फेंकने आते हैं नुवान तीक्षणा, कंगिसो रबाडा और सैम करन। डेथ ओवर में तीक्षणा, कंगिसो रबाडा और सैम करन, ठीक है। तो अगर आपको एक स्पिनर लेना है तो आप तीक्षणा को ले सकते हैं spinner, as a spinner, otherwise मैं आप किसी को ट्राई नहीं करने वाला। डूसन तीन चार मैच से लगातार फ्लॉप चल रहे हैं इधर, ठीक है। रिकल्टन को हर मैच में इधर जो है स्टार्ट मिल रहा है, लेकिन भाई जो है कुछ कैपिटलाइज नहीं कर पा रहा है, ठीक। तो आप डूसन के साथ जा सकते हैं, क्यों? क्योंकि वेन्यू पे पैंतीस का एवरेज है, हेड टू हेड में भी अड़तीस का एवरेज है, ओवरऑल जो है तैंतीस का एवरेज है, ठीक है। तो मैं डूसन के साथ कल जाना प्रेफर करूंगा, रिकल्टन को नहीं लूँगा, ठीक है। लिवम लिवम लिविंगस्टन, ठीक भाई, अगर नंबर तीन पे आएगा खेलने के लिए तो ये देख रहे हैं लगातार आउट हो जा रहा है, लगातार आउट हो जा रहा है, समझे में नहीं आ रहा ऐसा प्लेयर कहाँ है, ऐसा प्लेयर को इतना दाव क्यों खेलनी है। सैम करन को आप ले सकते हैं कल के लिए, ये ट्रम्प प्लेयर होंगे और मेरे हिसाब से ये कल के लिए सी या वीसी के प्रबल दावेदार भी हैं, ठीक है। तो अगर आपको सी या वीसी बनाना है तो सैम करन को बना सकते हैं। लियम लिविंगस्टन की बात किया जाए तो लियम लियम लिविंगस्टन को लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, ये आप कमेंट बॉक्स में करके ज़रूर बताइएगा। मैं हर एक वीडियो में ये आपके ऊपर एक प्लेयर को छोड़ देता हूँ। करेन पोलार्ड लास्ट मैच में अच्छा खेले थे बट अपनी टीम को जिता नहीं पाए, बहुत ज़्यादा रन हो गया था, ठीक है। तीस रन जीरो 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 अंडा अंडा देते आ रहे हैं, ठीक है। हेड टू हेड में नहीं, वेन्यू पे भी नहीं खेला है, पैंतीस का एवरेज है। तो कल के मैच के लिए आप इनको कंसीडर करेंगे कि नहीं करेंगे, करेंगे नहीं करेंगे, मेरे हिसाब से आप मत करिएगा तो ज़्यादा बेनिफिट होगा आपको। ब्रेविस के साथ जाना मैं प्रेफर करूँगा, क्यों? क्योंकि हेड टू हेड में आप तीस का एवरेज भी है, दो इनिंग में अच्छा खेला है लौंडा, और ये आपको तीस से पैंतीस की इनिंग खेल के कल के मैच में भी दे सकता है, इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इनके साथ जाना चाहिए, ठीक है। और डेन डेलोन की बात किया जाए तो अभी तक कुछ किया नहीं है भाई ने, हेड टू हेड में भी एक ही रन है, वेन्यू पे कुछ नहीं है, और जो है यहाँ पे 2023 में केवल 25 का एवरेज है। तो आपको अगर इनके साथ जाना है तो जाइए, मैं नहीं जाने वाला हूँ। सिंपल सा भाषा है भाई, सिंपल सी लैंग्वेज में मैं बोल दे रहा हूँ कि इनको नहीं, मैं जॉर्ज लिंडे को अपनी टीम में रखने वाला हूँ कल के मैच के लिए, ठीक है। कल के मैच के लिए जॉर्ज लिंडे मेरी टीम में होंगे। वेन्यू पे केवल एक इनिंग में चौदह रन बनाया है, ठीक है।
लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, तो अगर आपको चाहिए टीम में तो आप ले सकते हैं। अगर जॉर्ज लिंडे को अगर एज अ बॉलर नहीं लिए तो एज अ बैट्समैन भी नहीं लीजिएगा, ठीक है, इतना बता दे रहा हूँ। फाइनल टीम में आप देख लीजिए कि लिंडे होगा कि नहीं होगा, बट एज अ बैट्समैन मैं नहीं लेके जाऊँगा लिंडे को, ठीक है। एज अ बॉलर तो लेने का कोई कॉन्सेप्ट शायद नहीं लग रहा है, क्यों? क्योंकि जो विकेट है वो फास्टर विकेट है, है ना, तो इसलिए लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ थॉमस कबीर की बात किया जाए तो आप जो है इनको ले सकते हैं, हर मैच में लगभग विकेट है, कंसिस्टेंट परफॉर्मर है, ठीक है। तुषारा, ये भाई ये right arm medium fast bowler है, ठीक है, दो जीरो जीरो दो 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 ऐसा करके आता हुआ है, यानी जीएल की टीम में आप इनको ट्राई कर सकते हैं, इतना बता दे रहा हूँ मैं। कंगिसो रबाडा मेरा कल के लिए सी या वीसी के लिए प्रबल दावेदार होगा और ये मेरी टीम में होंगे, ठीक है, इतना कंफर्म है, ठीक। तो ये होने वाली है दोनों तरफ दोनों तरीके की टीम की एनालिसिस मेरी तरह से, मेरी तरफ से, ठीक है, आपको लिए। अब आपको क्या करना है, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, जीएन की फाइनल टीम वहीं आएगी, ये पीडीएफ आएगी, ठीक है, और वहाँ पे मैं आपको की प्लेयर्स भी आपको बता दूंगा मैच स्टार्ट होने के पहले, पिच रिपोर्ट बताऊंगा आपको वहीं पे, लाइव ग्राउंड रिपोर्ट दूंगा मैं वहाँ पे, वहीं पे पिच पिच की भी फोटोज़ वहीं पे मैं शेयर करूंगा आपके साथ। सारा कुछ मटेरियल टेलीग्राम चैनल पे आपको मिलेगा। बस आपको क्या करना है, कॉपी पेन लेके अपनी एनालिसिस शुरू कर देना है, कितना रन बनेगा, क्या बनेगा, सब अपने अकॉर्डिंग जो है आपको सेट करना है, ठीक है। आपको मेरी जीएल की टीम भी एज अ रेफरेंस के लिए मिल जाएगी, जिस जीएल के साथ मैं खेलता हूँ। मैं किसी को ये नहीं बोलता हूँ कि आप सेम टू सेम मेरी टीम लगाइए, उसमें मॉडिफिकेशन करिए, आप एक दो प्लेयर्स को चेंज करिए, कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करिए, बट बट आपके पास वो लॉजिक होना चाहिए, उस लॉजिक के साथ ही आप ये सब चीज़ें करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा आपके लिए, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। बने रहिए मेरे चैनल पे, अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ भाई सब्सक्राइब करो ना, ठीक है, लाइक कर दो, एक प्यारा सा कमेंट करना, और गिव अवे है, गिव अवे का कमेंट करना ना भूलना। आज के लिए बस इतना ही, जय हिंद।